पशुपती नात का एक ब्रत होता है जिसको कहते हैं पशुपती ब्रत आजकल लोगों ने शिव महापुरान की कथा में से देख देखकर खुद की आईडी पर खोव सारे पशुपती ब्रत बना बना के डाल दिये कि एसा करो एसा करो फिर उद्ध्यापन भी एसा करो पहली बात अच्छे से ध्यान में कर लेना कि पशुपती ब्रत में कुछ नहीं करना है आपको ज़्यादा धोंग प्रपंच कुछ नहीं करना सुबरे के समय पर थाली लेकर जाओ शंकर भगवान का पूजन करकर अभिशे श्याम के समय लेकर जाओ श्याम को फिर थोड़ा सा बाबा को समर्पित करने के लिए कुछ मीठे का परसा जिसके तीन हिस्से हो जाए छे दिये घी के बाबा को समर्पित करने के लिए लेकर जाए भगवान को बेल पत्र समर्पित करने के लिए लेकर जाए प्रेम से बाब अपनी पेश्ब कर लो दो हिस्से मंदिर के अंदर ही रख देना है एकस्से अपनी थाली में बापिस लेकर आना एक दिया लेकर आना उसको वहां से जलाकर नहीं लाना पांच दिये मंदिर में जला दी जिए जब दीप पाच पंचानन्द भगवान शिव के लिए समर्पित कर रहे हो तो पांचो दिये जलाते समय पहले दिन ही अपनी कामना कर लेना कि मैं इस कामना से पशुपती व्रत कर रही हूँ बाबा आप इसे स्विकार करना पशुपती व्रत जिस मंदिर पे पहला व्रत होता है उसी मंदिर पर पांचो व्रत होते हैं मंदिर नहीं बदला जाता अगर माईके जाना है तो वापिस आकर करो पशुपती व्रत यह नहीं कि मैं माईके में एक कर लूँगी या वहाँ जाकर एक कर लूँगी ऐसा नहीं होता जैसे संकट सुम्बार, सुला सुम्बार होते हैं संकट सुम्बार, सुला सुम्बार का भी वरत का इसा महत्व रहता है कि जिस घर में करा है, उसी घर में करना होता है यह नहीं कि किराय के मकान में रे रही हो तो मैंने किराय का मकान बदल लिया है अब बदला मकान में पोच गई तो एक विरत महा कर लूँगी, नहीं, नहीं वो ध्यापन तक उस मकान में तुम्हें रेना पड़ेगा जिस मकान में तुम रेगा तो हाँ तो तो विरत का मतलब अब अशुपती विरत के अंतरकत साम को पांच दिये एक दिया जला कर प्रजुलित करना है आपको कहां जब परशाद लेकर बाबा को निवेदन करकर अपने घर पर जब आएंगे आने पर दरवाजे परवेश करेंगे मुख्य द्वार में जब परवेश करें उसी के राइट भाग में आप बेट कर अपने घर की और मुख करकर बड़े प्रेम से उस दिये को समर्पित कर दें बाबा से बिंती करें कि बाबा ये दीप मैंने केवल आप के लिए जलाया है कि आप इस मेरे मार्ग को सुल्भ करें मेरे घर की जो बांदा है जो भी मेरे मन की इच्छा है उसको पून करें बाबा को निवेदन करकर परशाद लेके गर में प्रवेश कर जाएं सुभा के समय जब आप फलार कर लें शाम के समय आप भोजन कर लें भोजन कब करना जब एक भाग परशाद का लाएंगे उस परशाद में से किसी को नहीं देंगे वो परशाद पेले आपको खाना है उसके बाद भोजन गरन करना है नमक दोनों समय खाओ कोई मना नहीं फलार में भी खा लीजिए शाम को भी खा लीजिए कोई चीज की मना नहीं बस बाबा का इस्मर्ण करो पांच ब्रत पूर्ण हो जाए छटे ब्रत में कुछ भी 108 समगरी लेकर जाओ चाहे मूंग लेकर जाओ चावल लेकर जाओ चाहे बेल पत्र लेकर जाओ चाहे 108 माखाने लेकर जाओ चाहे तुमारी मर्जी पड़े जो लेकर जाओ 108 पुष्प ले जाओ स्वेट पुष्प ले जाओ रक्त पुष्प ले जाओ जो तमारी मर्जी पड़े पर एक सुआट लेकर जाईए शाम के समय पर जब आप पूजन कर लें पुष्प समर्पित कर दें एक सुआट तब एक श्रीफल ग्यारा रुपे बाबा की चरणों को समर्पित कर दें सोसारत कर करना अहंकार नहीं जितने पशुपती वरत करो आप उसमें अविमान को त्याग दो शंकर जी के दरवाजे पर सुबेर जाओ ना तो पहले अहंकार छोड़ कर जाए पशुपती वरत आप जब करें भगवान शिव को पांच वरत हैं बीच में कोई बांधा आभी जाए उसको छोड़ दो अगला करूँ पर करो जरूर दुनिया का इसा कौन सा कारे है जो पशुपती वरत से नहीं हुआ ना जाने कितने लोग पशुपती वरत को करे होंगे और बाबा ने एक वरत में दो वरत में तीन वरत में पांच वरत में कुछ ना कुछ तो दिया होगा अगर बाबा मानलो तुमारी काम नाम उननीवी करता तो मन की शान्ती तो देही देता है हरदय की शान्ती तो मिल रही है ना बहुत है भगवान शिव का नाम पशुपती नात पड़ गए तुम गयो संकर जी के लिए अगर शिव जी के लिए गयो तो फिर क्या सोचना मंगल वार तेरा है शनी वार तेरा है लो समालो भोले जी परी अपने को क्या सोचना है यह मंगल उसका शनी उसका बार किसने बनाए बोलते जाओ जरा संकर जी ने नच्छत्र किसने बनाए शिव जी ने घड़ी किसने बनाई शिव जी ने पल किसने बनाया शिव जी ने यह अमावस पूनम चतूर्थी पंचमी तीज यह जितनी तिथियो का निर्मान करा संकर जी ने हर घड़ी घड़ी पल जितनी भी बनाए सब संकर ने बना तो जब सब शिव जी ने बनाए तो हमें पीपल के विरक्ष में तो तुम रविवार देख सकते हो पर संकर की पूजान में यह नहीं रेखना कि मैं सोंबार कोई मंदर